नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिया सैनी, आपका मेरे चैनल Journey of Aim में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हम हिस्ट्री पढ़ रहे थे जिसमें हमने अपने काफ़ी सारे टॉपिक्स हैं जो वो कंप्लीट कर लिए थे। उसी के बाद जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है वो है मौर्य वंश। इससे पहले हमने हर्यंक वंश, नंद वंश, इन सब के बारे में पढ़ा था, ठीक है। तो अगर आपने मेरी इससे पहले वाली video नहीं देखी है तो दोस्तों पहले वो वाली video देखिएगा, इसके बाद इस वाली video पे आइएगा, क्योंकि जो दोनों चीज़ें हैं वो आपस में लिंक हैं कि तभी आपको ऐसे पता चलेगा कि जो मौर्य वंश था तो उससे पहले कौन सा राजवंश शासन कर रहा था, ठीक है। और उससे पहले वाली जो video है जिसमें मैंने मगध के बारे में बताया है, तो जो ये मौर्य वंश शासन कर रहा था ये कहाँ कर रहा था? मगध में कर रहा था। तो जब तक आपको मगध का जो पूरा भौगोलिक विस्तार है, जो उसका राजनीतिक क्षेत्र है, वो सब नहीं पता होगा तो मैं नहीं समझती कि आपको कोई भी चीज़ क्लियर होने वाली है। तो अगर चीज़ों को अच्छे से समझना है और लंबे समय तक याद रखना है तो चीज़ों को शुरू से देखना शुरू कीजिए, ठीक है। एकदम से पहाड़ पे नहीं चढ़ा जाता है, धीरे-धीरे ही उसे करना पड़ता है। तो चलिए आज का हमारा टॉपिक है मौर्य वंश। जो इसका समय है दोस्तों वो है 323 ईसा पूर्व से एक सौ चौरासी ईसा पूर्व तक, ठीक है। सबसे पहले आपको पता ही है कि जो भी चीज़ हम पढ़ते हैं सबसे पहले उसकी जानकारी के स्रोत देखते हैं कि हमें कहाँ से पता चला है कि भारत में इस राजवंश का शासन रहा है या भारत में ऐसा हुआ है, तो कहाँ से पता चला है, तो चलिए देखते हैं। तो इसकी जानकारी के जो मुख्य स्रोत हैं वो है प्रमुख ग्रंथ, विदेशी विवरण, पुरातात्विक साक्ष्य और अभिलेख। ये चार चीज़ें हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं प्रमुख ग्रंथ कौन-कौन से हैं। देखिए एग्जाम में यहीं से क्वेश्चंस आ जाते हैं कि जो मौर्यकालीन जो साम्राज्य था उसका किस ग्रंथ से पता चलता है, या उस ग्रंथ के राइटर का नाम आ जाता है कि किसने लिखा है। तो चीज़ें आपको, छोटी-छोटी चीज़ें भी आपके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट होती हैं। तो चलिए देखते हैं। पहला है अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र किसके द्वारा लिखी गई है? कौटिल्य के द्वारा लिखी गई है। कौटिल्य जिसे मैंने पहली video में चाणक्य भी कहा था, जिसका वास्तविक नाम क्या था? विष्णुगुप्त था। मैं सोच रही हूँ कि जो हमारे कौटिल्य हैं इनके ऊपर भी एक video बनाऊँ, भले ही छोटी video बने, लेकिन सारी चीज़ें क्लियर होती जानी चाहिए। मेरा मकसद सिर्फ यही है, ठीक है। इसके बाद आता है कथा सरित सागर। ये किसके द्वारा लिखा गया है? सोमदेव के द्वारा। इसमें भी मौर्य वंश की जानकारी मिलती है। इसके बाद आता है बृहत कथा मंजरी। ये किसके द्वारा लिखा गया है? ये क्षेमेंद्र, क्षेमेंद्र जी के द्वारा लिखा गया है। इसके बाद आता है महाभाष्य। महाभाष्य किसने लिखा था? पतंजलि ने। इसके बाद आता है कल्पसूत्र। कल्पसूत्र किसने लिखा है? भद्रबाहु ने। तो ये हमारे प्रमुख ग्रंथ हैं जिससे हमें मौर्यकालीन समाज का पता चलता है।
इसके बाद आता है हमारा विदेशी विवरण। भाई बाहर से भी लोग आए थे, आपने देखा होगा जो सिकंदर का आक्रमण हुआ था, तो सिकंदर क्या था? विदेशी था। तो जब वो आया होगा तो सिकंदर के बारे में भी किसी ना किसी ने तो लिखा होगा। तो ऐसे ही मौर्य के बारे में भी किसी ना किसी ने लिखा है। तो कौन कौन थे? स्ट्रेबो और जस्टिस, इन्होंने भी इसके बारे में वर्णन किया है। अब देखिए पुरातात्विक साक्ष्य क्या मिलते हैं। तो काली पॉलिश वाले मृदभांड, काली पॉलिश हुई हुई मृदभांड किसे कहते हैं दोस्तों? तो मैंने आपको बताया था ऐसा बर्तन सा होता है, कोई भी बर्तन होते हैं उसे मृदभांड कहा जाता है। उस पर कैसी पॉलिश होती थी? काली पॉलिश होती थी। तो वो किस समय की पॉलिश थी? तो मौर्य वंश की पॉलिश थी। तो मौर्यकालीन जो मृदभांड है वो मिले हैं। आहत सिक्के, आहत सिक्के क्या होते हैं? जिसे पंच मार्क कॉइन भी कहा जाता है, ठीक है। इस समाज के जो सिक्के थे वो कहाँ कहाँ मिले हैं? बुलंदीबाग, पटना, कुम्हारर और जयमंगलगढ़, यहाँ से वो मिले हैं। अब देखिए इनके अभिलेख, अभिलेख कहाँ कहाँ से मिले हैं? तो अशोक का प्रमुख अभिलेख में भी मौर्यकालीन समाज का वर्णन है। अशोक के, मैं आपको जब अशोक हम पढ़ेंगे नेक्स्ट video में, अशोक हम पढ़ेंगे तो उसमें मैं आपको अशोक के जब सारे अभिलेख बताऊंगी, मोस्ट इम्पोर्टेंट और मोस्ट इंटरेस्टिंग चैप्टर है अशोक, ठीक है। तो वो वाली video भी आप ज़रूर देखिएगा। और दोस्तों अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और मुझे ज़्यादा से ज़्यादा अपना सपोर्ट दीजिए और साथ में बेल आइकन भी क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। तो अशोक के प्रमुख शिलालेख से भी हमें मौर्यकालीन समाज का पता चलता है। तो ये तो हमारे जानकारी के स्रोत हो गए, क्योंकि ये जानना बहुत ज़रूरी था कि कहाँ से क्या चीज़ें हमें मिली हैं, ठीक है। अब देखिए मौर्य वंश की स्थापना, मौर्य वंश तो जो था उसकी स्थापना कैसे हुई। अब देखिए मौर्य ही नाम क्यों पड़ा? कई इतिहासकार ऐसा मानते हैं कि इसका पहला शासक चंद्रगुप्त मौर्य था, तो इसलिए इसका नाम मौर्य पड़ा। कई शासक ऐसा मानते हैं कि जो ये साम्राज्य था इसमें बहुत ज़्यादा मोर इनके प्रिय थे, ये मोरों को ज़्यादा, मोर पिकॉक जिसे कहा जाता है उसको बहुत ज़्यादा प्रिय थे, तो इसलिए इसका नाम मौर्य वंश रख दिया, ऐसा माना जाता है, ठीक है। चलिए देखते हैं जो इसका पहला शासक था वो कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य। जो मौर्य वंश की जिसने स्थापना की थी तो वो कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य था। बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही शक्तिशाली, बुद्धिमानी, कुशाग्र, ठीक है। ये ऐसा शासक था। इसका जो जन्म हुआ था 340 ईसा पूर्व में हुआ था। इनका जो जन्म स्थान था वो पाटलिपुत्र बिहार था, ठीक है। और पिता कौन थे इसके? मुरा थे, जिनका नाम था मुरा। ये मौर्य नगर का प्रमुख था, मौर्य जो नगर था उसके प्रमुख थे इसके पिता। दोस्तों क्या हुआ था, तो चंद्रगुप्त के प्रारंभिक जीवन की अगर बात करें तो इनका जीवन बहुत अंधकारपूर्ण रहा है।
उसके प्रारंभिक जीवन के हमें जो मुख्यतः पता चलता है वो बौद्ध स्रोतों से पता चलता है। ठीक है, ऐसा माना जाता है जब ये अपनी माँ के गर्भ में थे तभी जो इनके पिता थे मुरा, उनकी क्या हो गई थी, किसी कारणवश मृत्यु हो गई थी युद्ध में। चंद्रगुप्त मौर्य का जो जन्म हुआ था वो पाटलिपुत्र में हुआ था। जन्म के साथ ही जैसे ही उनका जन्म हुआ उन्हें एक गोपालक के हाथों दे दिया गया था कि गोपालक को समर्पित कर दिया गया था कि ठीक है, गोपालक ने उन्हें अपने पुत्र के समान पाला था कि भाई मेरा पुत्र है, ऐसे नहीं पाला था कि किसी दूसरे का पुत्र है, तो ऐसे पाला था कि मेरा अपना पुत्र है। ठीक है, परंतु कुछ बड़ा होने पर उसे क्या कर दिया था, गोपालक ने भी एक शिकारी के हाथ बेच दिया था कि जो शिकारी था उसे दे दिया था। ठीक है, पहले क्या होता था, दास जो होते थे वो एक दूसरी जगह बेचे जाते थे, दास प्रथा जो थी वो विद्यमान हो गई थी। तो उसी को देखते हुए गोपालक ने किसे बेच दिया, शिकारी को बेच दिया। शीघ्र ही जो चंद्रगुप्त मौर्य था, बहुत होशियार तो था ही ये बालक, तो इसे क्या बना दिया, बच्चों का प्रमुख बना दिया था। संवयस्क जो बच्चे होते हैं उनका प्रमुखता इसे हासिल कर दी थी। तो जो प्रमुखता हासिल कर दी थी, अब प्रमुखता हासिल करने में इसका काम क्या था, तो जो भी सबकी समस्याएं होती थी उनका ये निवारण निकालता था। तो इसी प्रकार क्या हुआ, जो चाणक्य थे, ठीक है, वो एक दिन वहाँ से गुजर रहे थे जहाँ पे इसने सभा लगाई हुई हुई थी, बच्चों के साथ बैठा हुआ ये गेम खेल रहा था कि हेड बना हुआ था, जैसे राजा होता है ऐसे बना हुआ था और उनका समस्या का समाधान कर रहा था। तो उधर से ही चाणक्य गुजर रहे थे। तो उसके भावी गुणों को देखते हुए जो चाणक्य है उसने क्या किया, जो शिकारी है, शिकारी को एक हजार कृष्णापन, कृष्णापन जो ये पॉइंट आया है कृष्णापन, इसे मैं आगे बताऊंगी जब मैं मौर्यकालीन आपको मुद्रा व्यवस्था समझाऊंगी, तब मैं इसका मीनिंग समझाऊंगी कि ये किसे कहते थे, कैसी मुद्रा होती थी, इसे याद रखिएगा। ठीक है, तो क्या हुआ, चाणक्य ने शिकारी को एक हज़ार रुपये दी, एक हज़ार कृष्णापन में शिकारी को देकर और इसे खरीद लिया। अब भाई ये किसके पास आ, आ गया, ये चाणक्य के पास आ गया। अब चाणक्य के पास जब ये आ गया तो चाणक्य ने क्या कहा कि इसे तक्षशिला ले गया। तो चाणक्य तो था ही विद्वान, तक्षशिला का क्या था, शिक्षक था। तो वहाँ पे इसे बहुत सारी विद्याएं सिखाई, क्योंकि वो उसे पता चल गया था कि जो ये बालक है ये बहुत ही कुशाग्र है, बहुत ही बुद्धिमान है, तो उसे बहुत सारी विद्याएं सिखाई। और जैसे कि आपने, आपको मैंने पहली video में बताया था कि जो चाणक्य है वो घनानंद के पास जाता है जब सिकंदर आक्रमण करता है, कि ऐसे आक्रमण करता है, तो घनानंद क्या करता है, चाणक्य की बेइज्जती कर देता है। तो चाणक्य संकल्प लेता है कि मैं तेरा राजवंश नष्ट कर दूंगा। तो उसी को देखते हुए चाणक्य ने चंद्रगुप्त मौर्य को तैयार किया था कि वो मगध की गद्दी पर बैठे और घनानंद का क्या करे, सर्वनाश करे, उसे पराजित करे। ठीक है, इसी का सपना दिखाते हुए चाणक्य के द्वारा ही कौन बनता है राजा? घनानंद को नष्ट कर कर चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य साम्राज्य की स्थापना करता है। ठीक है, घनानंद को ये पराजित कर देता है। तो ऐसे दोस्तों क्या होता है, मौर्य साम्राज्य की स्थापना होती है। ये पूरी एक कहानी की तरह मैंने आपको बता दिया है। ठीक है, ये सिर्फ मैंने आपको याद रखने के लिए एक बार पूरा क्लियर कर दिया है। वैसे सारा बुक्स में मिल जाता है आसानी से, लेकिन क्या होता है कि अगर हम चीज़ों को लिंक करके याद करते हैं तो अच्छे से याद हो जाता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अब इस बात की जानकारी कि वह ऐसे गद्दी पर बैठा, इस बात की जानकारी विशाखदत्त द्वारा रचित मुद्रा राक्षस, मुद्रा राक्षस के लेखक कौन है? तो विशाखदत्त है, पूछा जाता है। यूनानी स्रोत, पुराण जैन ग्रंथ, हेमचंद द्वारा रचित परिष्ट पर्व तथा आर्य मंजुश्री मूल कल्प से मिलती है। तो ये चीज़ें आप याद रखेंगे, यहाँ से मिलती है। मगध जीतने से पहले चंद्रगुप्त मौर्य ने पंजाब के यूनानियों के अधीन क्षेत्र को जीत लिया था। जब चंद्रगुप्त क्या कर रहा था, मगध जीतने के लिए जा रहा था, उससे पहले ही उसने अपनी शक्ति दिखा दी थी। उसने पंजाब पंजाब में जो यूनानी बस गए थे, आपको पता है कि सिकंदर ने दो राज्य की स्थापना करी थी, निकैया और बुकाफेला। तो वहाँ पे कौन थे? यूनानी थे। तो उसे क्या कर दिया था? पूरी तरह से पराजित कर दिया था, अपने राष्ट्र को बचा लिया था। फिर क्या हुआ आगे भाई? तो 305 ईसा पूर्व में सिंधु नदी के तट पर सेल्यूकस निकेटर, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, से चंद्रगुप्त का युद्ध हुआ। ठीक है, इतना भयंकर युद्ध हुआ कि जिसमें सेल्यूकस क्या हो गए? पराजित हो गए। भाई इसने तो सेल्यूकस को भी पराजित कर दिया, तो इतना शक्तिशाली शासक कैसे हो सकता है? तो इसकी शक्तिशाली और इसकी योग्यता बचपन से ही इसमें कूट कूट कर भरी हुई थी, जिसमें सेल्यूकस ने चंद्रगुप्त मौर्य को एरियाना का क्षेत्र दे दिया। एरियाना का जब उसे क्षेत्र दे दिया तो क्या हुआ? जो चंद्रगुप्त मौर्य था उसका क्या हो गया? साम्राज्य का विस्तार हो गया भाई। जितना मगध के पास शासन था, जिन जिसका मगध शासन करता था, उससे ज़्यादा साम्राज्य उसके पास आ गया। तो ऐसे उसका साम्राज्य विस्तार भी हुआ। तो ये जो पूरी बात मैंने आपको बताई है कहाँ लिखी हुई मिलती है? तो एपियानस में इसका वर्णन मिलता है। अब देखिए चंद्रगुप्त मौर्य की उपलब्धियाँ कि क्या-क्या उसने राजा बनकर उपलब्धियाँ ग्रहण की थी। तो सबसे पहले यूनानियों के विदेशी शासन से देश को मुक्त करा दिया था। मैंने आपको अभी बताया है कि पंजाब के जो अंतिम यूनानी थे सेना नायक, उन्हें भगा दिया था। ठीक है, दूसरा, नंदों के घृणित एवं अत्याचारी शासन की समाप्ति कर दी थी।
इस समय मगध में नंद वंश के शासन घनानंद का शासन था। उसमें असीम सैनिक साधनों तथा संपत्ति के बावजूद भी जनता में अलोकप्रिय था वो। ऐसा नहीं था कि जनता उसे बहुत पसंद करती थी। उस, वह अलोकप्रिय क्यों था दोस्तों? क्योंकि उसने जनता पर बहुत सारे कर लगाए हुए थे, जिससे जो जनता थी पूरी तरह से करों के बोझ में दबी हुई थी। तो उसी को देखते हुए नंदों को क्या हो गया था, जो जनता थी वो पसंद नहीं करती थी, तो उसने उसके अत्याचारी शासन की समाप्ति कर दी थी। इसके बाद विस्तृत विशाल साम्राज्य बनाया था, मैंने आपको बताया है, जो उसे क्षेत्र मिला है वो। अब जो उसने विशाल साम्राज्य किया था तो इसका अभिलेख कहाँ से मिलता है? तो गिरनार अभिलेख रुद्रदामन का है जो, उसमें क्या मिलता है कि उसने सौराष्ट्र विजय भी कर ली थी। और अशोक अभिलेख, अब अशोक अभिलेख से क्या मिलता है, जो इसका तेरहवां अभिलेख है कलिंग अभिलेख, मैं आपको आगे बताऊंगी। उसमें क्या मिलता है, इसका दक्षिण विजय मिलता ही है कि उसने दक्षिण पे कैसे विजय की। दक्षिण में कौन-कौन से राज्य, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश। देखिए दोस्तों, आप इसे याद रखिएगा क्योंकि एग्जाम में ये पूछा गया है। इसके बाद आता है सुसंगठित प्रशासनिक व्यवस्था। उसने अपनी प्रशासन व्यवस्था इतनी ज़बरदस्त बनाई हुई थी कि उसमें नौकरशाही व्यवस्था, पुलिस व्यवस्था, गुप्तचर व्यवस्था, कराधान व्यवस्था, न्याय व्यवस्था, ये सब समाहित थी, ठीक है। और जो सभी लोग थे उसके आदेशों का पालन करते थे, ठीक है। तो भारत में ऐसी व्यवस्था पहले कभी नहीं देखी गई थी। ये पहली बार ऐसा हुआ था कि किसी राजा द्वारा इतनी सुसंगठित प्रशासनिक व्यवस्था बनाई गई थी, ठीक है। प्रशासनिक व्यवस्था का मतलब होता है बच्चों एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है। इसके बाद आता है जैन धर्म मतावलंबी होने के उपरांत धर्मनिरपेक्ष शासक बन गया था, ठीक है। आगे आगे क्या हुआ, इसने जैन धर्म को अपना लिया था और ये क्या बन गया था, धर्मनिरपेक्षता की नीति अपना ली थी, ठीक है। इसने सभी जगह अपने धर्म को फैलाने की कोशिश की थी। चंद्रगुप्त मौर्य की इस धार्मिक उदारता ने आगे चलकर अशोक के उदार धार्मिक नीति की पृष्ठभूमि को भी तैयार किया था। आगे मैं बताऊंगी आपको कि अशोक था जो वो कैसे कैसे धर्म में आता है, कैसे उसका हृदय परिवर्तन होता है। तो अभी जो चंद्रगुप्त मौर्य था वो जैन धर्म का अनुयायी था। इसके बाद इसने क्या किया था, सेल्यूकस की पुत्री से विवाह कर लिया था। मैंने आपको बताया है कि सेल्यूकस से इसका युद्ध हुआ था तो उसकी पुत्री से भी विवाह कर लिया था। देखिए दोस्तों, इस समय क्या था, जो मौर्यकालीन सामाजिक व्यवस्था थी वो काफ़ी जटिल हो गई थी। लोग क्या करते थे, गोत्र के बाहर विवाह करना संभव नहीं था, ठीक है। आज भी जो क्या करते हैं, अपने गोत्र में शादी नहीं करते हैं, तो गोत्र के विवाह जो था बाहर विवाह करना संभव नहीं था। तो चंद्रगुप्त मौर्य सामाजिक व्यवस्था की जटिलता से ऊपर उठकर विदेशी कन्या से विवाह कर लिया था। विदेशी कन्या कौन? सेल्यूकस की पुत्री से विवाह कर लिया था। तो इसने क्या ला दी थी, सामाजिक क्रांति ला दी थी। जबकि इस समय राजा का कर्तव्य क्या था, वर्ण व्यवस्था को लागू करना था, लेकिन यह सब इस सबसे ऊपर उठकर इसने विवाह कर लिया था।
अब देखिए, इसकी जो मृत्यु हुई थी तो मृत्यु कैसे हुई थी? तो चंद्रगुप्त मौर्य जो था, अपने पुत्र के पक्ष के सिंहासन को त्याग कर कि भाई अब मैं बूढ़ा हो चुका हूँ, अब मेरा जो सिंहासन संभालेगा वो कौन संभालेगा? तो कौन संभालेगा? उसका जो पुत्र होगा, पुत्र कौन होगा? तो पुत्र था इनका बिंदुसार। ठीक है, आगे पढ़ेंगे। भद्रबाहु के साथ, देखिए इसकी मृत्यु आ जाता है कई बार, भद्रबाहु के साथ श्रवण बेलगोला मैसूर में है जो, में तपस्या करने चले गए थे। और 298 ईसा पूर्व में जैन विधि द्वारा उपहास कर, उपवास कर प्राण त्याग दिए थे, जिसे क्या कहा गया है? संलेखना कहा गया है। इसमें क्या होता है कि साधु की तरह समाधि लगाते हैं बिना कुछ खाए पिए। जब इंसान खाएगा पिएगा नहीं तो क्या हो जाता है? प्राण त्याग देगा। तो उसी तरह इन्होंने अपने प्राणों को त्याग दिया था। ठीक है, तो ऐसे जो चंद्रगुप्त मौर्य थे, एक जो बहुत ही शक्तिशाली शासक थे, उनकी क्या हो गई थी? मृत्यु हो गई थी। चंद्रगुप्त मौर्य की जो उपलब्ध उपलब्धियाँ थी उसको देखने के उपरांत यह स्पष्ट हो जाता है दोस्तों कि वह एक महान विजेता, साम्राज्य निर्माता और एक कुशल प्रशासक था। ठीक है, देखिए एक सामान्य कुल में जन्म लेने के बाद भी उसने अपनी योग्यता एवं कुशलता के बल पर अपने को एक सार्वभौमिक सम्राट बना दिया था। ठीक है, वह भारत का प्रथम महान ऐतिहासिक सम्राट था जिसने क्या किया था? जिसने चक्रवर्ती सम्राट को वास्तविक स्वराज्य प्रदान किया था। ठीक है, तो ये चीज़ आप याद रखिएगा, ये आपके लिए इम्पोर्टेंट टॉपिक है। इसके बाद जो शासन करता है वो कौन है? बिंदुसार। देखिए आपने इससे पहले हर्यंक वंश में क्या पढ़ा था? बिंबिसार पढ़ा था। तो अब क्या आ जाता है? बिंदुसार। अगर आपने हर्यंक वंश वाली वीडियो देखी है तो मैंने आपको हर्यंक वंश में एक और टर्म बताई थी कि हर्यंक वंश को क्या कहा जाता है। तो अगर आपको याद है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब देखिए बिंदुसार का जो समय था वो क्या था? 298 ईसा पूर्व से 273 ईसा पूर्व। चंद्रगुप्त मौर्य का ये पुत्र था। इसका अन्य नाम क्या था? अन्य नाम इसके अलग-अलग मिलते हैं, तो आपसे पूछा जा सकता है कि जैन ग्रंथ, जो जैन ग्रंथ होते हैं उसमें बिंदुसार का नाम क्या है? तो सिंहसेन है। यूनानी में क्या है? अमित्रोकेष्ट, जिसे क्या कहा जाता है हिंदी में? अमित्रघात भी कहा जाता है। पुराण में क्या नाम मिलता है? भद्रसार और अमित्रघात। अमित्रघात का मतलब क्या होता है दोस्तों? तो शत्रुओं को नष्ट करने वाला क्या कहलाता है? अमित्रघात कहलाता है। बिंदुसार के बारे में बस मैं इतना कहना चाहूँगी कि बिंदुसार को जो उसके पिताजी ने साम्राज्य दिया था, उसे संभाले रखा। इसका कोई इतना बड़ा रोल नहीं रहा है, लेकिन इसने क्या रखा, मौर्य साम्राज्य को बनाए रखा। ऐसा नहीं था कि ये कमज़ोर शासक था, इसने अपना ज़्यादा साम्राज्य विस्तार नहीं किया, बल्कि जो साम्राज्य था उसे ही सुसंगठित और सुविस्तृत रखा। अब देखिए, बिंदुसार ने सूक्ष्मवर्ती दक्षिण भारतीय क्षेत्रों को जीत मगध में मिला लिया था। ठीक है, दक्षिण के जो आसपास के क्षेत्र थे छोटे मोटे, उन्हें भी मगध में मिला लिया था। बिंदुसार के शासनकाल में तक्षशिला में दो विद्रोह हुए थे, जिसका दमन करने के लिए उसने किसे भेजा था? अशोक और सुशीम, उसके जो पुत्र थे उन्हें भेजा था। बिंदुसार के राज दरबार में यूनानी शासक मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। यूनानी शासक एंटीओकस प्रथम ने डायमेस नामक व्यक्ति को राजदूत के रूप में नियुक्त किया था। आज भी आप देखते हैं जो भारत के राजदूत हैं वो कहीं-कहीं देश में क्या होते हैं, नियुक्त होते हैं। तो ऐसे ही पुराने समय से ये प्रथा चली आ रही है। तो कौन था यूनानी शासक? एंटियोकस प्रथम ने डायमेस को क्या बनाया था? राजदूत बनाया था यहाँ का। इसके बाद मिश्र नरेश फिलाडेल्फस टॉलमी द्वितीय मोस्ट इंपोर्टेंट ने डियानिसियस नामक राजदूत को बिंदुसार के दरबार में नियुक्त किया था। तो इंपॉर्टेंट चीज है, दोनों चीजें आप याद रखिएगा। इसके बाद अंत में क्या होता है, जो बिंदुसार है उसकी मृत्यु हो जाती है 273 ईसा पूर्व में, ठीक है, इसके लगभग इसकी मृत्यु हो जाती है। इसके बाद दोस्तों जो शासन बनता है वो बनता है अशोक, बहुत ही शक्तिशाली और बहुत ही इम्पोर्टेंट, जहाँ से एग्जाम में मोस्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। ये ऐसा शासक रहा है। अशोक के बारे में हम बहुत डीपली पढ़ेंगे क्योंकि ये हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो दोस्तों आज की video में इतना ही। अगर आपको मेरी video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ channel को like कीजिए, subscribe कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।